Countdown 3 का जो है book number 3 है और इसका जो हम chapter कर रहे हैं वहाँ पर चलते हैं जो हमने chapter स्टार्ट किया वह फ्रेक्शन्स का page number यह है हमारे पॉस 115 तो हम 115 पर चलते हैं अच्छा अब हमने जो करनी है आगे यहां से यह तो चैप्टर स्टार्ट हो रहा है लेकिन हम इसकी exercise जो है वो 3A पर है तो आगे चलते हैं ताकि इसकी exercise 3 पर हम आज़े है जी students यह हम exercise 3A पर आ चुके हैं page number आप चेक कर सकते हैं यह 130 है और इसमें last time हमने filling the blanks और true false किये थे आज हम students इसके MCQs करेंगे कुछ ऐसे concepts हैं जो आपको उसकी know how होना लाजमी है जिस नहीं से हम normally अपनी mathematics में सुनते हैं proper, improper और जो है equivalent, in equivalence और इसमें को और concept आज़ेता है like और unlike का सबसे पहले यह चीजें आपको समझना होंगी ताकि आप इसको असानी से समझ सकें यह MCQs को असानी से कर सकें ठीक है मैं आपको इसके बारे में guide करते हूँ जी students, सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि नी नॉमिनेटर्स क्या होते हैं, डी नॉमिनेटर्स क्या होते हैं, फिर आप इन तमाम concepts को असानी से कर सकेंगे सबसे पहले हम बात कहते हैं नी नॉमिनेटर्स denominator जो होती है ये आपकी above value होती है suppose कुछ भी लिखाओ 4 over 5 suppose तो ये वाली जो value है जो 4 है ये आपकी होती है denominators ठीक है students अब हम आ जाते हैं denominators पे डी नो मी नेटर्स मैं इसको break करके इस ले करते हूं ताकि इसके spellings जो हैं वो clear रहे spellings जो हो खराब नौ ये जो नीचे वाली value है इसको हम कहते हैं denominators जब आपको ये denominators और denominators का पता होगा तो असानी से जो concepts में आपको करवा रही हैं वो आप कर सकते हैं फर्स्ट हमारे पास जो concept है वो है proper का proper fraction fraction का chapter है proper fraction के अंदर students एक चीज़ आप जिन शीन कर लें हमेशा proper fraction के अंदर जो above value है जिसना ये है 4 और नीचे मैंने 5 लिखा है तो 4 जो है 5 से small है अगर आप देखें तो 4 5 से small है तो हमेशा proper fraction के अंदर उपर वाली जो value up value जो है वो नीचे वाली value से small होती है तीक होगा students secondly अगर हम आजें improper fraction में तो आप ये सोच लें कि ये proper fraction का reverse है तीक है improper fraction जो है proper fraction का बिलकुल inverse है यानि उल्ट है जिए opposite है अब 5 उपर आजेगा और 4 नीचे it means that के 5 4 से increasing value यानि बड़ी value है तो हम लिख देंगे यहाँ पर big ठीक होगा students एक दफ़ा repeat के रहती है proper fraction में उपर वाली value नीचे वाली value से small होती है improper में उपर वाली value नीचे वाली value से big होती है अब हम आजेते है like पे like fractions क्या होते है students like fraction के अंदर basically दो चीजों का एक जैसा होना है तो हम उसको like fraction कहते हैं suppose मेरे पास 4 over 5 है और यहाँ पे 9 over 5 है ठीक है तो यह जो इसका denominator है ठीक है नीचे वाली value को हम denominator कहते थे यह बिलकुल same है तो इसको हम क्या कहेंगे like fraction हमेशा आप याद रखिएगा like fraction के अंदर denominators same होते हैं अब हम आ जाते हैं unlike fraction ते unlike fractions में students इसका inverse है जैसे मैंने proper और improper का पताया था इसमें नीचे वाली जो आपके denominator हैं ठीक है वो same नहीं होते हैं जैसे यह मैंने दो लिखे हैं इसके नीचे 5 है और इसके नीचे 9 है तो यह दोनों different हैं तो यह unlike fractions होगे अब students हम बात करते हैं equivalent की ज्यादा तर जो students हैं वो equivalent पे issue करते हैं के भई हमें जो है na equivalent की नहीं समझा जाती हाला के equivalent जो है यह बहुत easy है यह equal से निकला है जो equal का sign आपने देखा हो ठीक है तो यह equal से निकला है equivalent इस equivalent के अंदर simple आपने क्या करना होता है suppose मैं यहां पे 9 sorry 3 over 27 suppose ले लेती हूँ अपनी तरफ से फर्जी मैंने यह examples ली है और यहां पे मैं 1 ले लेती हूँ और नीचे मैं 9 ले लेती हूँ अब मैंने identify करना है क्या यह value इस value के equal है तो मैं इसको cut करूंगी 3 1s are 3, 3 9s are 27 इसका मतब है 1 by 9 जो cross करके है और 1 by 9 equal है ठीक है इसलिए इसको क्या कहते है equivalent यह इसका equivalent यानि 3 over 27 1 over 9 का equivalent था अब बात करते है student in equivalent की इन equivalent अच्छा इसमें यह concept होता है यहां पे तो आपका clear cut equal आ गया ना suppose आपको value दी जाती है कोई भी value दी जाती है जिसना 2 over 27 ही हम ले लेते हैं जो 3 over 27 value पर ले ली थी और यहां पे मैं 1 over 9 ले लेती हूँ अब यह 2 over 27 और 1 over 9 ठीक है बिलकुल भी आपस में नहीं मिलते है इसलिए यह in equivalent fractions हो जाएंगे ठीक है students मतलब कोई hard and fast ruling है बस आपका focus इसके उपर होना चाहिए इन concept वे तो आप बात सानी कर सकते हैं ठीक है अब हम जो है अपने book के तरफ चलते हैं जो आपका chapter है हमने जो start किया हुआ है उसका third question करते है exercise 3a का page number 130 है इसमें कहते है select the correct answer from the given option and in equivalent fraction अब यह 2 by 7 दिया है और वो कह रहे है इसका आप equivalent fraction इन में से डूंडे है अब अगर आप देखें 2 by 14 अगर इसको टकैटर करूं तो यह तो बिलकुल भी इसका equivalent है वज़ाए यह है कि 2 1s are 2 हो ज़र 2 7s are 40 तो यह तो 1 by 7 आ जाता है अगर मैं cross क है इसको deduct करूं 2 2s are 4 2 7s are 14 तो यह 2 by 7 इसका answer आजेगा तो आप इसको take भी कर सकते है circle भी कर सकते है अब next में वह कहता है in the given figure the shaded part is अब यह एक देखें यह दीवी है एक shape जिसमें students 1 2 3 4 5 और 6 6 total है और इसमें color जो है 1 2 3 4 है तो यह 4 by 6 बन जाती है तो आपने simply 4 by 6 वैली को take भी कर सकते है circle भी कर सकते है यह आपकी choice है यहाँ पर आप देखें 4 by 9 और 9 3 by 10 है अब वो पूचे रहे कि यह unlike है यह like है यह improper है यह equivalent है सबसे पहले हम unlike देखते हैं unlike में अगर आप देखें तो यह 4 over 9 3 over 10 नीचे वैली इनक है तो यह बिल्कुल unlike ही लग रहा है और like तो बिल्कुल भी नहीं है और improper भी बिल्कुल नहीं है उपर वैली वैली जो है नीचे वैली वैली से बड़ी नहीं है और equivalent तो बिल्कुल भी नहीं है तो इसका correct answer unlike fraction है आगे देखें तो 37 over 5 है is वो कहते है क्या यह like fraction है like fraction में तो दो चीज़ी होनी चाहिए है एक कहते है यह improper है हम जी कह सकते हैं क्योंकि बिल्कुल कह सकते हैं कि improper है क्योंकि उपर वाली value नीचे वाली value से बड़ी है unlike भी बिल्कुल नहीं है और proper तो बिल्कुल भी नहीं है तो आपका जो correct है वो B option है अब यह part में कहता है ना proper fraction the denominator is अब denominator में अब देखें वो कहता है proper fraction के अंदर जो denominator होता है क्या होता है वो less than than denominator बिल्कुल भी नहीं छोटा नहीं होता है greater than denominator बिल्कुल ऐसा ही होता है उस में उस concept में तीक है और equal और यह तो जो है options बिल्कुल relating कह रही है अच्छा students यह मैंने आपको guidance दी आज की जो हमारे पास concepts ते तो आप इनको further इंशाला practice कीजेगा ताकि आप इसको अच्छे से कर सकें thank you so much, allahfiz, jazakallah khair